बीपीएससी के तरफ से BPSC TRE फर्स्ट के सप्लीमेंट्री रिजल्ट में चयनित शिक्षक अभ्यर्थी और BPSC TRE टू के सभी वर्ग में चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों को यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स री अपलोड करने का मौका बीपीएससी की तरफ से आपका दिया गया, जो कि इसको लेकर हम बात भी किए थे कि शिक्षा विभाग की तरफ से अनुशंसा बीपीएससी को जो है आपका भेजा गया है कि बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी फॉर्म सबमिट करते टाइम आप लोग गलत तरीके से या फिर गलत जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए थे और आप लोग का काउंसलिंग कराने में काफ़ी ज़्यादा कठिनाई हो रहा था। बहुत सारे काउंसलिंग सेंटर पर मना कर दिया गया कि आप लोग का काउंसलिंग नहीं होगा। तो फिर यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से अनुशंसा भेजकर बीपीएससी की तरफ से पोर्टल ओपन करने को लेकर बोला गया था कि इन शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए आप पोर्टल जो है ओपन कर दीजिए ताकि ये लोग अपना डॉक्यूमेंट्स, सही डॉक्यूमेंट्स री अपलोड जो है कर पाएँ और जिस पे बीपीएससी का वाटर मार्क लगा रहे और ये सभी शिक्षक अभ्यर्थी फिर से आकर अपना काउंसलिंग और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन जो है करा सकते हैं। उसी के संदर्भ में बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद जी की तरफ से आपका ट्वीट किया गया, जो कि आज का ट्वीट है, अभी का ट्वीट है। और यहाँ पर इनके तरफ से जो है आपका कहा गया है कि कुछ उम्मीदवार हैं, टीआरई उम्मीदवार हैं, जो आप लोग यहाँ पर क्या है कि दस्तावेज अपलोड करने में गलतियाँ जो है आपके माध्यम से किया गया है, उसे सही करने हेतु अंतिम अवसर बीपीएससी की तरफ से आपका दिया जाता है। और ये जो पोर्टल है, यानी बीपीएससी का जो आपका पोर्टल है, सफल उम्मीदवारों के लिए जो है आपका खुला रहेगा। यानी जो कैंडिडेट यहाँ पर सक्सेस हुए हैं, यानी आप लोग का रिजल्ट बना है, सिर्फ आप लोग ही अपना डॉक्यूमेंट जो है अपने पोर्टल के माध्यम से आप लोग री अपलोड जो है कर सकते हैं। यहाँ पर आपका डेट जो है वो दिया गया है BPSC TRE फर्स्ट का जो आपका अनुपूरक यानी सप्लीमेंट्री रिजल्ट है, तो उसमें जो भी शिक्षक अभ्यर्थी अपना डॉक्यूमेंट्स री अपलोड करना चाहता है तो आप लोग यहाँ पर 30 दिसंबर 2023 से 1 जनवरी 2024 तक कर सकते हैं। फिर उसके बाद BPSC TRE टू में जो चयनित शिक्षक अभ्यर्थी हैं, आप लोग 3 जनवरी से लेकर 7 जनवरी 2024 तक आप लोग अपना डॉक्यूमेंट्स अपने पोर्टल के माध्यम से री अपलोड जो है कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप लोग का जो आगे कन्फ्यूजन होगा कुछ इस तरीके से जो है आपका कन्फ्यूजन होगा। जैसे कुछ शिक्षक अभ्यर्थी ऐसे हैं कि जैसे हमें यहाँ पर क्या है कि हमें सिर्फ डॉक्यूमेंट्स री अपलोड करने का मौका मिलेगा या फिर कुछ फिलअप करने का भी मौका मिलेगा। जैसे यहाँ पर क्या है कि बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी जो आप लोग का सर्टिफिकेट या फिर मार्कशीट नंबर वगैरह होता है तो उसमें आप लोग मिस्टेक किए हैं, या फिर जो आपका इशू डेट वगैरह रहता है तो उसमें आप लोग यहाँ पर मिस्टेक किए हैं। तो ध्यान रखिएगा कि इसमें सिर्फ आपको डॉक्यूमेंट्स री अपलोड करने का मौका मिलेगा, यानी जो आपका पीडीएफ होता है सिर्फ पीडीएफ में ही आप यहाँ पर बदलाव जो है कर सकते हैं। जो कि पीडीएफ में जैसे मान लीजिए आपका जो आईडी है उसमें आप बदलाव कर सकते हैं, या फिर जो आपका टेंथ का जो सर्टिफिकेट है उसमें आप बदलाव कर सकते हैं, सी टेट या फिर एस टी टी वगैरह बी टेट वगैरह आप अपलोड किए हैं उसमें आप बदलाव कर सकते हैं। जो आपका निवास प्रमाण पत्र है उसमें आप बदलाव कर सकते हैं, एन सी एल या फिर ई डब्ल्यू एस या फिर एस सी एस टी का जो भी है उसमें आप यहाँ पर बदलाव कर सकते हैं, या फिर जो आपका बी ए या फिर D L Ed B Ed वगैरह आप अपलोड किए हैं उसमें आप बदलाव कर सकते हैं। उसके अलावा दिव्यांगता वगैरह का जो आपका सर्टिफिकेट है उसमें आप जो है बदलाव कर सकते हैं। मेरे कहने का मतलब यह है कि फॉर्म सबमिट करते टाइम जितने भी आप पीडीएफ जो है अपलोड किए हैं उन सभी पीडीएफ में आप लोग आप जो है बदलाव कर सकते हैं, क्योंकि इस तरीके से आपका पोर्टल रहेगा जो आप लोग अपलोड किए हैं उसके बगल में आपका नया पोर्टल जो है वो रहेगा कि आप यहाँ पर इसके स्थान पर यदि ये आपका गलत है या फिर त्रुटि है, त्रुटिपूर्ण है, तो आप इसके स्थान पर डॉक्यूमेंट जो आपका सही है उसे आप यहाँ पर री अपलोड जो है कर दीजिए। तो ध्यान रखिएगा आपको फिलअप करने का ऑप्शन जो है बीपीएससी की तरफ से आपका नहीं दिया जाएगा। टीआरई फर्स्ट में भी जिस तरीके से था उसी तरीके से आपका टीआरई टू में भी, तो सिर्फ आपको यहाँ पर अपलोड करने का मौका जो है वो दिया जाएगा। किसी भी तरीके से आप यहाँ पर फिलअप वगैरह जो है आप कुछ भी नहीं कर सकते, यानी टाइप वगैरह जो है आप नहीं कर सकते हैं, सिर्फ आप यहाँ पर दस्तावेज में ही बदलाव जो है वो कर सकते हैं और सभी दस्तावेज में आप बदलाव कर सकते हैं।
ऐसा नहीं है कि क्योंकि आपका जो अनुशंसा शिक्षा विभाग की तरफ से भेजा गया था तो उसमें आपका बोला गया था महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स को लेकर, तो ऐसा नहीं कि आपका B Ed D El Ed या फिर सी टेट वगैरह सभी जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स पीडीएफ फॉर्मेट में अपलो-, अपलोड किए हैं उन सभी के स्थान पर सही यदि वो आपका गलती है तो उसके स्थान पर आप लोग री अपलोड सही वाला जो है आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए आपके आधार कार्ड को लेकर काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन है, क्योंकि बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थियों का जो आपका आधार कार्ड का नंबर है वही आपका यहाँ पर गलत है। देखिए आपका आधार कार्ड में आधार कार्ड का जो नाम है उसमें यदि आपका स्पेलिंग वगैरह फिर कोई त्रुटि वगैरह है तो उससे यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर जो आपका आधार कार्ड का नंबर है वो आपका यहाँ पर मेन है, क्योंकि जो आपका काउंसलिंग हो रहा है आधार कार्ड के नंबर के बेस पर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जो है आपका ओ टी पी भेजा जा रहा है। तो आप लोग का यहाँ पर आधार कार्ड नंबर ही आपका जो है यहाँ पर गलत है, तो क्या आपको भी यहाँ पर सुधार करने का मौका या फिर कुछ बदलने वगैरह का मौका मिलेगा? तो देखिए हमने आपको ऊपर ही बता दिया कि आप यहाँ पर सिर्फ अपना पीडीएफ जो है मतलब पीडीएफ में आप यहाँ पर फेरबदल जो है कर सकते हैं। यदि मान लीजिए जो आपने आईडी के रूप में आधार कार्ड का जो पीडीएफ आपने अपलोड किया उसमें कोई त्रुटि आपका होगा कि आपका पढ़ाई नहीं जा रहा हो या फिर आपने दूसरे कोई का अपने स्थान पर दूसरे कोई का अपने आधार कार्ड अपलोड कर दिया हो, तो ऐसे कंडीशन में आपका जो आधार कार्ड है उसे आप अपलोड कर सकते हैं। लेकिन आप यदि आधार कार्ड नंबर ही आपने जो गलत किया हो तो वो तो जो आप इंटर किए हैं, जो भी आपका आधार कार्ड नंबर होगा उससे वो लोग इंटर करके वो लोग ओटीपी भेज रहे हैं, तो उसमें आप किसी भी तरीके से बदलाव या फिर आप इसमें संशोधन वगैरह जो है वो नहीं कर सकते हैं। तो फिर यहाँ पर आप लोग सोचेंगे कि क्या इसके लिए क्या रास्ता है, तो देखिए आपके पास बस एक ही रास्ता है कि आप उनसे जो है रिक्वेस्ट करिए या फिर ए, मतलब रिक्वेस्ट का मतलब आप समझ रहे हैं कि किस तरीके से रिक्वेस्ट करना है, क्योंकि बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थियों का इस तरीके का मैटर होता है, तो वो लोग अपना मना वना कर वो लोग अपना काउंसलिंग वगैरह जो है करा सकते हैं, क्योंकि आप अपना आधार, ओरिजिनल आधार कार्ड देंगे तो उससे वो लोग काउंसलिंग कर लेते हैं। यदि उसके बाद भी नहीं कर रहे हैं तो वो लोग एफिडेविट भी बहुत सारे आपके काउंसलिंग सेंटर हैं, उस काउंसलिंग सेंटर पर आपके एफिडेविट जो है आपका जो है आपका चल जाता है, और वो आपका एफिडेविट होता है जिस भी जिले के आप रहने वाले हैं उस जिले के जो आपके जिलाधिकारी हैं उनसे आप या तो प्रमाणित करवा कर लाइए या फिर उस जिले के जो आपके न्यायिक प्रथम श्रेणी के जो आपके न्यायिक दंडाधिकारी हैं उनसे उनसे आप एफिडेविट बनवा कर लाइए। इस तरीके से आपका जो है स्टेप जो है आपका एक्सेप्ट हो जाता है। तो जो भी आपका काउंसलिंग सेंटर है उस काउंसलिंग सेंटर पर कोई ना कोई आप रास्ता जो है वो निकलवा लीजिएगा। यदि उसके बाद भी नहीं माने तो जो आपके उस जिले के जिला शिक्षा पदाधिकारी होंगे उनसे आप कॉन्टैक्ट करिएगा कि सर कोई रास्ता तो निकालिए, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि आपका समाधान ही नहीं निकलेगा, आपको यहाँ पर शिक्षक भर्ती से बाहर जो है आपका कर दिया जाएगा। तो आप देखिए कोशिश करेंगे तब, नहीं तो आप यदि वो लोग मना कर देते हैं और फिर आप सोचेंगे कि कोई शिक्षा विभाग की तरफ से आपका लेटर आएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। आप अपने से कोशिश नहीं करेंगे तो वो लोग कुछ भी नहीं करेंगे, और आप इसी तरीके से नहीं जाते हैं काउंसलिंग के लिए तो आप एक तरीके से समझिए कि आप यहाँ पर शिक्षक भर्ती से बाहर ही हो गए, यानी कि आप यहाँ पर शिक्षक भर्ती से वंचित जो है हो गए। तो इसलिए आप यहाँ पर आधार कार्ड के नंबर को लेकर जो आपका गलत है तो उसमें आप यहाँ पर कुछ भी फेरबदल जो है वो नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सिर्फ आपका जो दस्तावेज अपलोड वाला प्रक्रिया है सिर्फ उसमें ही आपको यहाँ पर री अपलोड करने का मौका जो है वो दिया जाएगा। अब यहाँ पर आप लोग का डाउट होगा कि ठीक है हम यहाँ पर काउंसलिंग के लिए जाएँ या फिर आ, आप यहाँ पर तीन जनवरी 2024 के बाद जाएंगे। तीन जनवरी 2024 हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यदि मान लीजिए आप यहाँ पर दस्तावेज में फेरबदल करते हैं यानी अपना डॉक्यूमेंट्स री अपलोड करते हैं तो ये आपको तो मौका तीन जनवरी 2024 से सात जनवरी 2024।
तक आपका मिला है तो नॉर्मल सी बात है उससे पहले तो आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपका पोर्टल ही तीन जनवरी 2024 को ओपन होगा ओपन होगा। तो देखिए ये आपका, आपके ऊपर जो है वो डिपेंड करता है। आप अपने स्वयं विवेक से सोचिएगा कि यदि मान लीजिए आपका जो काउंसलिंग सेंटर है उस काउंसलिंग सेंटर पर थोड़ा बहुत जो आपके दस्तावेज जो भी आपका त्रुटि वगैरह है और उस त्रुटि के कारण आप लोग का काउंसलिंग यदि करा लिया जा रहा है तो आप काउंसलिंग के लिए चले जाइएगा, या फिर आपको लगता है कि नहीं वहाँ पर काउंसलिंग नहीं कराया जा रहा है, वहाँ पर जाने से कोई फ़ायदा नहीं, आपको फिर वापस ही आना पड़ेगा। तो तीन जनवरी को जब आपका पोर्टल खुलेगा तो उसके बाद आप अपना डॉक्यूमेंट, सही जो डॉक्यूमेंट्स है उसे आप री अपलोड कर दीजिएगा, फिर उसके बाद आप काउंसलिंग के लिए जाइएगा, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। आप लोग सोचेंगे कि तीन जनवरी 2024 बहुत दिन है, तब तक आपका काउंसलिंग समाप्त हो जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जितने भी BPSC TRE टू में चयनित शिक्षक अभ्यर्थी हैं, आप सभी लोगों को डॉक्यूमेंट, अरे जो आप लोग का हाँ डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और काउंसलिंग है, आप सभी लोगों को मौका जो है मिलेगा। तो इसलिए जो आपका शिक्षा विभाग वाला लेटर है कि तीस जनवरी 2024, तो वो आपका प्राथमिक को लेकर दिया गया था कि 30 जनवरी 2024 से आपका लगातार। तो जब भी यहाँ पर BPSC TRE टू का 25 दिसंबर 2023 से आपका जो काउंसलिंग चल रहा है तो वो आपका लगातार है। अंतिम तिथि शिक्षा विभाग की तरफ से अभी अभी तक आपका नहीं डिक्लेयर किया गया है। जब तक BPSC TRE टू में जितने भी चयनित शिक्षक अभ्यर्थी हैं, जब तक सभी लोगों का काउंसलिंग डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं हो जाता है, तब तक आप लोग का काउंसलिंग जो है वो चलेगा। मैक्सिमम शिक्षक अभ्यर्थी रहेंगे तो जो आपके डीआरसीसी या फिर जो भी आपके जिले में काउंसलिंग सेंटर बनाएँगे वहाँ पर आप लोग का काउंसलिंग होता है। उसके बाद यहाँ पर क्या है कि कुछ शिक्षक अभ्यर्थी बचते हैं जहाँ पर लगता है कि काउंसलिंग सेंटर अब एक तरीके से बंद कर देना चाहिए, तो वो जिला के जो आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय होता है तो वहाँ पर आप लोग को बुलाकर काउंसलिंग और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करा लिया जाता है। तो इसलिए आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ऐसा थोड़ा सा भी अपने मन में मत बैठाइएगा कि तीन जनवरी 2024 तक आपका काउंसलिंग जो है वो समाप्त हो जाएगा, आप लोग काउंसलिंग से वंचित जो है आप रह पाएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है, आप लोग का काउंसलिंग करा जाएगा। तो इसलिए आप अपने स्वविवेक से सोच लीजिएगा कि यदि आपके जिले में थोड़ा बहुत डॉक्यूमेंट्स के मिस्टेक के कारण आप लोग का यदि काउंसलिंग करा लिया जा रहा है तो आप काउंसलिंग के लिए चले जाइएगा, बाकी नहीं कराया जा रहा है तो आप अपना डॉक्यूमेंट्स री अपलोड करिएगा। तीन जनवरी को आपका पोर्टल ओपन हो जाएगा, तीन जनवरी को आप री अपलोड करिएगा, री अपलोड करेंगे तुरंत आपका भी उस डॉक्यूमेंट्स पे बीपीएससी का वाटर मार्क लग जाएगा। फिर उसके बाद तीन जनवरी को ही आप निकल जाएगा, फिर चार चार जनवरी को जाकर आप अपना डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन काउंसलिंग करा सकते हैं, क्योंकि तीन चार जनवरी तक आपका भीड़ वगैरह भी जो है आपका एक तरीके से बहुत ज़्यादा कम जो है आपका हो जाएगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। बाकी BPSC TRE टू में जो आपके काउंसलिंग सेंटर हैं, अलग-अलग काउंसलिंग सेंटर पे अलग-अलग तरीके के जो है आपके समस्या हैं, क्योंकि ये जो आपका काउंसलिंग का प्रक्रिया है वो आपके जिले वाइज आपका बांट दिया गया है। तो बहुत सारे ऐसे जिले हैं जहां पर उसी त्रुटि से आप लोग का काउंसलिंग करा लिया जा रहा है और बहुत सारे ऐसे जिले हैं जो उसी त्रुटि से, मतलब उतना सेम आपका बराबर त्रुटि है, आप लोग का काउंसलिंग जो है आपका नहीं कराया जा रहा है। तो यहाँ पर जो आपका डॉक्यूमेंट्स वाला था तो I hope कुछ कैंडिडेट का था, कुछ नहीं, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट थे जो काउंसलिंग से आप लोग को बाहर जो है आपको आना पड़ा, यानी आप लोग को वापस आना पड़ा। तो संभवतः अब यहाँ पर क्या है कि जब आप, आपको इस तरीके का न्यूज़ मिला होगा तो नॉर्मल सी बात है आपको मतलब खुशी तो होगा, क्योंकि आप एक तरीके से सोच रहे थे कि हम यहाँ पर मेरा पूरा मेहनत यहाँ पर जो है आपका डूब गया, खत्म हो गया। तो ऐसा बिल्कुल नहीं, आपके पास समस्या है तो आपके समस्या का समाधान भी है। कुछ समस्याएं, कुछ समस्याएं ऐसी हैं जिस समस्या का समाधान है, लेकिन शिक्षा विभाग या फिर जो आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी या फिर जो काउंसलिंग सेंटर वाले हैं वो उस समस्या का समाधान जानबूझ जानबूझकर जो है वो नहीं करें।
देखिए थोड़ा थोड़ा बहुत भी आपका त्रुटि वगैरह मिस्टेक होता है तो वो आपका एफिडेविट जो है आपका मैनेज हो जाता है, क्योंकि एफिडेविट में आप शपथ ही तो देते हैं कि शपथ हम देते हैं कि कोई गलती होगा तो हमारा आवेदन रद्द कर दीजिएगा, हमारे खिलाफ कार्रवाई करिएगा। उसके बाद भी वो लोग एफिडेविट नहीं ले रहे हैं, कुछ जिले में आपका एफिडेविट जो है आपका एक्सेप्ट कर लिया जा रहा है। बाकी यहाँ पर जो आपके डॉक्यूमेंट्स वाला गलती था तो उसका यहाँ पर समाधान शिक्षा विभाग की तरफ से आपका अनुशंसा भेजा गया, बीपीएससी की तरफ से आपका दे दिया गया, तो उसको आप यहाँ पर सुधार कर सकते हैं। तो इसलिए एक तरीके से देखेंगे तो सभी समस्याओं का समाधान है। बाकी अब पता यदि आपको लगता है कि नहीं हम यहाँ पर अपने समस्याओं को नहीं बताएंगे, हमें मना कर दिया गया काउंसलिंग को लेकर, तो फिर हम वहाँ पर दोबारा काउंसलिंग के लिए नहीं जाएंगे, तो एक तरीके से देखेंगे तो ये आपकी मर्जी है और आप अपनी मर्जी से जो है आप अपनी समस्या का समाधान जो है वो नहीं निकालना चाह रहे हैं। तो अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होगा उसे हम शेयर कर देंगे। इसमें देखिए थोड़ा सा आपका ये जो डॉक्यूमेंट्स री अपलोड करने वाला मौका है, तो इसमें बीपीएससी की तरफ से अभी तो चेयरमैन की तरफ से आपका अतुल प्रसाद जी की तरफ से आपका ट्वीट किया गया है, इसको लेकर बीपीएससी की तरफ से जो आपका प्रॉपर नोटिस जारी किया जा, जाएगा तो उसमें देखा जाएगा कि आप जो आपके राजपत्रित पदाधिकारी हैं यानी जो आपके गजेटेड ऑफिसर्स हैं उनसे अटेस्टेड करवाने को लेकर बोला गया है या फिर नहीं, संभवतः उन, उनसे अटेस्टेड करवाने का बोला जाएगा बीपीएससी की तरफ से नोटिस को लेकर, तो थोड़ा सा आ जाएगा तो आपका क्लियर हो जाएगा। बाकी जैसे नोटिस आता है अटेस्टेड को बोला जाता है, तो जो भी आपके राजपत्रित पदाधिकारी हैं उनसे आप अटेस्टेड करवा के अपने पास रख लीजिएगा। जैसे आपका पोर्टल ओपन होता है फिर अपना डॉक्यूमेंट्स री अपलोड जो है कर लीजिएगा। तो अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होगा हर एक चीज़ हम इस platform right to education Sonbhadra पे शेयर जो है कर देंगे। अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब करते हैं बेल आइकन को प्रेस जो है जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.